नमस्कार दोस्तों मैं स्वुनी गोतम गोतम कुंश्यट पर आपका स्वागत करता हूं और आज हम बात करने जा रहे हैं सवस्ता स्वर्यक्षन 2020 में 10 लाख से ज्यादा अबादी वाले सहरों में मध्य पर्देश के इंदोर को सबसे साफ सुत्रा सहर चुना गया है आखिर यह कैसे हुआ इसी के बारे में आजम चर्चा करने जा रहे हैं अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या तो कर लीजिए ताकि टाइम पर आपको लेटेश नोटिफिकेशन मिलती रही साथियों सरवस्ता सरवेक्षन 2020 के प्रेणाम गोशित के जा चुके हैं और एक बार फिर मध्यापरदेश के इंदोर ने पहला स्थान प्राप्त किया है आखिर दोस्तों की कैसे हुआ रात रात यह हो नहीं सकता इसके पीचे पुरी व्यवस्ता होगी तो चलिए आज सफे पहला दिया जानँ चाहिए तो वह यह नागरिकों को दिया जाना चाहिए सब तक जन्दागी दोना नहीं हो परसासन को क्योंकि जन बागीदारी के साथ साथ जब तक स्थान्य परसासन साथ ना हो तब तक बात अधूरी ही रहती है इन दोनों के सैयोग से ही इंदोर देश का सबसे शाफ सुत्र सहर बन पाया है अब हम कुछ ऐसे फैक्ट के बारे में बात करेंगे जिन को अपना करें इंदोर सबसे सब्सुत्र सहर बन सका फैक्ट नमबर वन आज का कच्रा आज ही खत्म साथियों इंदरवासियों ने क्या किया डोर टू डोर कच्रे को इकठा करना सुरू किया इसके लिए दस गार्बेज ट्रांसफर स्टेशन बनाए गई और कच्रे के 100% इकठा करने परिवहन और निप्टान की वैवस्था की गई और उसका रजल्ट क्या दोस्तों इंदोर सबसे सब्सुत्र सहर बन गया फैक्ट नमबर टू अलग-अलग कच्रा इंदोर के स्थाने परसासन ने कच्रे को अलग-अलग 18 पार्ट में डिवाइड किया है जैसे की गिल्ला कच्रा सुखा कच्रा पलास्टिक रद्धी हानिकारक चिज्जे इस प्रकार दोस्तों सबको अलग-अलग डिवाइड किया जा रहा है इसके अलावा 23 मशीने दिन रात सडकों की सफाई भी करती है यह इंपोर्टेंट काण है इंदोर को सबसे साफ सुत्रा रखने में फैक्ट नमबर थ्री इंदोर के अंदर 425 यूरिनल वे 225 सामूदाइक सोचाल्या है जिनकी डेली बेस पे सफाई की जाती है औ और साथ में वहां पर दोस्तों ठूकने पर और गंद की फिलाने पर भारी जुर्माना रखा गया है जिससे क्या होता है आम नागरिक जुर्माने के डर से बच करें ऐसा करने से बचते हैं और दोस्तों यह भी एक मैतवपूर्ण कान है फैक्ट है जिससे इंदोर सबसे बनाना आपको जानकर हरानी होगी कि इंदोर के अंदर स्वम स्वेवी संस्थाओं की सायता से आज के समय में 45,000 गरों में कच्रे से खाद बनाई जा रही है और दोस्तों इसकी वजह से इंदोर पूरे देश में पहला सहर है जहां पर इतने बड़े लावल पे कच्रे से आ इंदोर को साफ सुथा रखने में फैक्ट नंबर फाइव ठैला बैंक और बरतन बैंक साथियों इंदोर के अंदर डिस्पोजल पूरी तरह से बैन है आप वह पर डिस्पोजल का यूज नहीं कर सकते यहां तक कि साधी में भी डिस्पोजल बैन है तो वागा स्थानी प्र प्रियोग कर सकें ठीक है तो और यही वैवस्ता बार बार दुराई जाती है साथ में दोस्तों वहां पर कपड़े के जोले को ज्यादा इंप्रोटेस दी गई है और लोगों में इसको बाटा गया है ताकि प्लास्टिक का कम चेकम प्रियोग हो इसकी वजह से विसाथियों इंदोर सबसे साफ सुत्रसायर बनने में सक्सम होसका है फैक्ट नमबर 6 कच्रे से कमाई साथियों इंदोर का नगर निगम गिल्ले कच्रे से खाद बनाकर किसानों को दो रुपे परती किलो के इसाफ से खाद को बेच रहा है इससे क्या और साथियों किसानों को खाद मिल और नगर निगम को पैसे मिल रहे हैं और इसका परिणाम क्या वाद दोस्तों नगर निगम को हर साल डेट से दो क्रोड रुपे के बीच में कमाई भी प्राप्त हो रही है और साथ में आपको एक बात बताना चाहूंगा साथियों जो वहां का स्थाने प्रसासन है नगर में आजाते हैं मतलब की सफाई करमचारियों के साथ है वह पूरी व्यवस्ता का ध्यान रखते हैं और दोस्तों जब सरकाई तंतर इतनी मजबूती के साथ खड़ होता है तो आप सोच सकते हैं कि प्रिणाम क्या होंगी इन सब चीजों को मिलाकर दोस्तों लास्ट में हम कह आसकते हैं कि यह वह सब चीजें हैं जिसकी वजय से इंदोर पूरे देश में लगातार चोथी बार प्राप्ते कर सका है तो फ्रेंड से पूरे देश को इससे सीखने की जूर्थ है ताकि हमें कचरे का ठीक से प्रियोग कर सकें और अनेक बिमार्यों से बस सकें आपको वी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आज के लिए तना ही थैंक यू है विनाश टे